आंखों में रोशनी सलामत है, इंसाफ अगर जिंदा है। तवज्जो चाहो मौलाना सद्दाम साहब, इंसाफ अगर जिंदा है, रोशनी सलामत है, तो कोई एक बता दे बलियावी को कि दुनिया का वो कौन सा मुल्क है, दुनिया का वो कौन सा सूबा है जहां बारह रबीउन नूर को मेरे आका की जश्न मीलाद की धूम न दिखाई दी हो। मैं क्या कह रहा था? हुकूमतें हर मुल्क में हैं, दिल लगावें, हुकूमतें हर मुल्क में हैं, लेकिन सरकार सिर्फ एक है।
क्या बात है,
तवज्जो चाहूं, तवज्जो चाहूं अहले इल्म की।
बहुत अच्छे हज़रत, वाह वाह।
हुकूमतें हर मुल्क में हैं, सरकार सिर्फ एक है। अब बलियावी अर्ज करता, पूरी दुनिया के हुक्मरानों को चुनौती देकर अपनी हुकूमत का कोई फैसला सारे मुल्क के लोगों से मनवा के दिखा दो। कोई ज़रूरी नहीं कि हुकूमत के हर फैसले को पूरा मुल्क मान ले। अगर लोग मान लेते तो जाने नहीं जाती, संघर्ष नहीं होता, लाठियां चार्ज नहीं होती, जेल भरे नहीं जाते। हुकूमतें हर मुल्क में, सरकार
सिर्फ एक।
दिल लगा कई घंटे की तकरीर दो जुमले में।
क्या बात है,
हुकूमतें हर मुल्क में, सरकार जोर से सरकार। दुनिया का चाहे जिस कदर सोरमा कहलाने वाला मुल्क हो, अमेरिका हो, ब्रिटेन हो, रशिया हो, जर्मन हो, फ्रांस हो, भारत हो, बरतानिया हो, लंदन हो, कोई भी मुल्क हो, अपनी हुकूमत का फैसला सबको नहीं मनवा सकता, इसलिए कि हुकूमत है और कोई ज़रूरी नहीं कि हुक्मरा के हर फैसले को लोग मान लें, लेकिन सरकार वो है, सरकार वो है जिसका फैसला आदमी भी तस्लीम कर ले, जानवर भी कबूल कर ले। तवज्जो चाहूँ। तब बलियावी यहां रुक के कहता, हुक्मरानो, तुमने आज तक अपना कोई एक फैसला किसी जानवर से तस्लीम कराया हो तो दिखा दो,
क्या बात है, क्या बात है,
अपना फैसला किसी पत्थर से मनवाए हो तो दिखा दो, इसलिए कि तुम हुक्मरा हो, सरकार तो सिर्फ गुंबदे खजरा के अंदर है। तवज्जो चाहो, दिल लगा लें, दिल लगा लें। शाकिर साहब, शाकिर साहब, बस पांच सात मिनट की गुफ्तगू है, दिल लगा लें। लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। समझ गए हो तो बोल लो, और जोर से, और जोर। तवज्जो चाहो, अहले स्टेज की तवज्जो चाहूं।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे,
लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। और बलियावी पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज करता है, नबी बहुत आए, रसूल बहुत आए, पैगंबर बहुत आए, किताबें बहुत आई, तौरेत भी आई, ज़बूर भी आई, इंजील भी आई, सहीफे भी आए, पैगंबर भी आए, नबी भी आए, रसूल भी आए, सब आए। लेकिन जितने नबी आए, जितने नबी आए, जितने नबी आए, वो मुखबिर भी थे, नबी भी थे। वो मुखबिर भी थे, नबी भी थे। मुखबिर वहदानियत के थे नबी, मुखबिर अहदियत के थे नबी, मुखबिर उलूहियत के थे नबी। लेकिन किसी नबी ने अपनी नबूवत का ऐलान नहीं किया, सिफत का ऐलान किया। तवज्जो चाहूं, नबूवत का ऐलान नहीं किया, सिफत का ऐलान किया। सिफत ही ऐलान नबूवत थी। आदम सफ़ीउल्लाह कहें, मूसा कलीमुल्लाह कहें, ईसा रूहुल्लाह कहें, नूह नजीबुल्लाह कहें, लेकिन जब रब के महबूब आए हैं रब के महबूब आए हैं।
वाह वाह वाह।
तो हबीबुल्लाह नहीं कहा, इन्नी रसूलुल्लाह। जोर से क्या कहा?
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, जिंदाबाद।
अब सेकंड पॉइंट जो बलिया भी छोड़ा है, दुनिया का कोई एक मुल्क बता दो, कोई एक सूबा, कोई एक डिस्ट्रिक्ट, कोई एक इलाका बता दो जहां ईमान वाले रहते हों और बारह रबीउन नूर को धूमें न मच रही हो,
क्या बात है,
गोरा हो के काला हो, अरबी हो के अजमी हो, गोरा हो के काला हो, अरबी हो के अजमी हो, शामी हो के रूमी हो, शामी हो के रूमी हो, मिस्री हो के फ्रांसीसी हो, तुर्की हो के यूनानी हो, मुल्क कोई हो, ईमान वाला बारह रबीउन नूर को जो धूमे मचाया है, तो बरेली के मेरे इमाम ने मुस्कुरा कर कहा, कान जिधर लगाइए।
वाह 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 वाह, क्या बात, क्या बात है, वाह वाह, कान जिधर लगाइए,
बोल यार, बोल यार, तवज्जो चाहो, कान जिधर लगाइए
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
तेरी ही दास्तान है।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
कान जिधर लगाइए
तेरी ही दास्तान,
तेरी ही दास्तान है। अच्छा, लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। अब बिल्कुल शॉर्ट में कई घंटे को समेट कर एक कैप्सूल में डाल दूं, बोलोगे तब जोर से, जोर से, एक बार स्टेज वाले धीरे से बोल दें,
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे हजरत, माशाअल्लाह,
लोग हमें नहीं आपको देख रहे हैं।
बहुत अच्छे हजरत, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह।
लिबास बदल जाने से
हकीकत नहीं बदलती,
हकीकत नहीं बदलती। प्लीज ये भैया इसको मत दो। लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। हकीकत ये है कि जब कोई न था, जब कुछ न था, जब कहीं न था, जब किसी का न था, तो कौन था?
क्या बात,
नहीं मालूम है कौन था? अरे कौन था? एक आदमी है, अल्लाह। कौन था? जोर से कौन था? जब कोई न था तो कौन था? जब कोई न होगा तो कौन रहेगा?
अल्लाह।
तवज्जो चाहूं अहले स्टेज की, लिबास बदल जाने से
वाह वाह वाह, हकीकत नहीं बदलती।
हकीकत नहीं बदलती। जब कुछ न था, जब कोई न था, न नबी, न रसूल, न पैगंबर, न फरिश्ते, न जन्नत, न बहिश्त, न हूरे, न लौह, न कलम, कोई न था, सिर्फ अल्लाह,
वाह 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 वाह,
सिर्फ अल्लाह। मिट्टी न थी, अल्लाह था। आग न थी, अल्लाह था।
सुभान अल्लाह, अल्लाह
पानी न था, अल्लाह था। हवा न थी, अल्लाह था। अब इसको यहीं रोक लीजिए। लिबास बदल जाने से
हकीकत नहीं बदलती।
हकीकत नहीं बदलती। हकीकत तो ये कि जब रब ने चाहा,
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
रब ने चाहा कि दुनिया बसे,
वाह वाह वाह,
दुनिया बसे, आसमान सजे, दुनिया बसे, आसमान सजे, लोग वहदानियत को जाने,
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
तब मेरे अल्लाह ने अपने नूर से, प्लीज बैठ जाइए, बस जल्दी बैठ जाइए, लोग जान गए हैं, आप आ गए, बैठिए, आइएगा बिल्कुल लेट में और जगह पहली सफ में।
अपने नूर से।
कुछ लोग बताने के लिए भी आते हैं ना कि मैं भी आया हूं। तवज्जो चाहूं, क्या मैं कह रहा था? जब तक सही जगह पहुंचोगे नहीं आगे बढ़ूंगा नहीं। किससे? अरे जोर से बोलो, किससे? तवज्जो चाहूं।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे हज़रत, बहुत उम्दा खिताब।
जब कोई न था, जब कुछ न था, जब कहीं न था, जब किसी का न था, तो सिर्फ अल्लाह, और उसी अल्लाह ने अपने नूर से, अपने नूर से, अपने नूर से, कब? जब मिट्टी न थी, जब पानी न था, जब आग न थी, जब हवा न थी, और एक इंसान के वजूद में
वाह वाह,
मिट्टी भी, पानी भी, आग भी, हवा भी, मिट्टी भी, पानी भी, आग भी, हवा भी, ये वजूद के लिए चार चीजों का होना जरूरी। और रब ने महबूब अपने नूर से बना दिया
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
ताकि मिट्टी ये ना कह सके
वाह वाह,
कि महबूब में जब तक ना लगी थी तुम मुकम्मल ना हुए थे,
क्या बात है, वाह वाह
बल्कि महबूब कहें मिट्टी जब तक मैं न बना था तब तक तू वजूद में नहीं आई थी।
वाह वाह वाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, हजरत गाज़ी मिल्लत।
लिबास बदलने से हकीकत नहीं बदलती। अब कुरान क्या कहता है? कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। यह हदीस नहीं है, कुरान है। यह हदीस नहीं है, कुरान है। अब सवाल यह है कि आप हिंदी होकर कुरान सुनते हो तो मस्ती में आते हो, अबू जहल अरबी होने के बावजूद भी कुरान न समझ सका। तवज्जो चाहूं, तवज्जो चाहूं। और हजरत तो रोज पैदा होते हैं मौलाना सद्दाम साहब, फिर आला हजरत की जरूरत क्यों पड़ती है?
क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे हजरत, बहुत अच्छे, वाह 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 वाह,
अरे बोल यार, बोल बोल, तवज्जो चाहूं। हजरत तो रोज पैदा होते हैं, मुफ्ती हजरत, पीर हजरत, मुहद्दिस हजरत, फकीह हजरत, खतीब हजरत, इमाम हजरत, फिर आला हजरत की जरूरत क्यों पड़ती है?
क्या बात, वाह वाह वाह,
तो जब कई हजार हजरत लड़ते हों तब फैसले के लिए किसी आला हजरत की जरूरत पड़ती है। तवज्जो चाहूं अहले स्टेज की।
माशाअल्लाह, बहुत अच्छे हजरत,
अरे खड़ा होके ठोक यार, खड़ा होके ठोक।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे हजरत, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह, वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाअल्लाह, वाह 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 वाह,
वाह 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 वाह।
क्या बात है,
लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। तवज्जो चाहूं अहले इल्म की, बोलोगे तो बोल दूंगा। तवज्जो चाहूं अहले इल्म की,
खिताबत है हजरत, वाह वाह,
अहले इल्म की। लिबास बदल जाने से
हकीकत नहीं बदलती।
लड़ रहे थे हजरत लोग, वो नूर हैं कि नहीं, वो हुजूर हैं कि नहीं, वो मुबश्शिर हैं कि नहीं, वो नज़ीर हैं कि नहीं। लड़ रहे थे हजरत लोग, फैसला नहीं हो पा रहा था, फैसला नहीं हो पा रहा था। तो नबी का मोजज़ा बनकर,
क्या बात है, नबी का मोजज़ा बनकर, क्या बात है,
ये बोलने की जगह है आलिमों के, आलिमों के बोलने की जगह, मौलाना बनकर नहीं,
नबी का मोजज़ा,
मुफ्ती बनकर नहीं, नबी का मोजज़ा बनकर।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
हजरत नहीं आए, आला हजरत आए।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे,
तवज्जो चाहूं, बोल यार, जोर से जोर से जोर से।
जवाब नहीं हजरत, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह,
लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। तो रब ने महबूब उस वक्त बनाया जब कुछ न बना था, जब कोई न बना था, जब किसी का न बना था, लेकिन महबूब बन चुका था।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
जोर से जोर से, हबीब बन चुका था।
बन चुका था,
बना किससे? नूर से। बना किससे? नूर से। बना किससे? कब? जब मिट्टी न बनी थी, जब पानी न बना था, जब आग न बनी थी, जब हवा न बनी थी। और एक मुजस्समे के लिए आग, मिट्टी, पानी, हवा, चारों का होना जरूरी। लेकिन रब ने महबूब उस वक्त बना दिया जब ये कुछ बनाना था। तो लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। तो जो बारह रबीउन नूर को अब्दुल्ला के घर महबूब आया है, वह मिट्टी से नहीं रब के नूर से बना है,
क्या बात है, नारे तकबीर, नारे रिसालत,
बना है रब के नूर से।
आया है लिबासे बशर में,
क्या बात है,
बना है रब के नूर से,
आया है लिबास बशर।
आया है लिबासे बशर में। अब इसको यहीं रोक लो, आखिरी कड़ी समझा दो चूंकि वक्त हो गया है। मेरे अजीज, दो हजरत लड़ रहे थे, मौलाना महबूब गौहर, मौलाना सद्दाम, दोनों लड़ रहे थे। अल्लाह न करे ऐसा हादसा कभी हो। तवज्जो चाहूं।
जी हुजूर, वाह वाह वाह,
जब ये दोनों लड़ रहे थे तो मौलाना राशिद ने कहा कि भाई आप अपने घर, ये अपने घर, फिर जंग किस बात की? तो मद्दाह खैरुल अनाम मोहम्मद अली फैज़ी ने महबूब गौहर से पटा के पूछा कि भाई इस जंग की वजह बता दो, शायद कोई सुलह की राह निकले। तो महबूब गौहर साहब ने कहा, मौलाना राशिद साहब ने कहा कि जहाज सौ फीट लंबा है, और मेरा कहना है कि नहीं साहब, जहाज टोटल डेढ़ हाथ का है।
क्या इशारा है हज़रत, वाह वाह वाह, क्या नुक्ता बयानी है,
बोलोगे तो बोल दूंगा, तवज्जो चाहूं। मौलाना सद्दाम ने कहा सौ फीट, मौलाना महबूब कहें डेढ़ हाथ। मोहम्मद अली फैजी ने कहा ईमान से बोलिएगा मौलाना सद्दाम, जहाज आपने देखा? कहा। महबूब गौहर आपने भी देखा? कहा बिल्कुल, आईनी शाहिद हूं। मोहम्मद अली फैजी ने कहा बात तो ठीक है, देखा दोनों ने है, लेकिन देखने की पोजीशन क्या है वो बता दो।
क्या बात है, नुक्ता आफरीनी,
ओए जोर से जोर से जोर, पोजीशन अलग अलग। मोहम्मद अली फैजी साहब ने पूछा महबूब भाई आपने जहाज कहां देखा? कहा मैं अपने मदरसे की छत पर टहल रहा था, ऊपर से गुजर रहा था,
क्या बात है, वाह वाह,
डेढ़ ही हाथ का दिखा। मोहम्मद अली फैजी से पूछा कि मौलाना आपने कहां देखा? कहा उमरा पर जा रहे थे, चढ़ के देखा है। तवज्जो चाहूं, अरे दिल लगा पूरी बात समझ में आ जाएगी।
बहुत अच्छे हजरत, बहुत अच्छे, बहुत
लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती। सच तो यह कि देखा दोनों ने, एक ने दूर से देखा तो डेढ़ हाथ, एक ने करीब से देखा तो सौ फीट। मुस्तफा को दोनों ने देखा, जिसने दूर से देखा उसे नबी अपनी तरह समझ में आए। अहमद रजा ने करीब से देखा तो नूरुन अला नूर समझ में आए।
नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, हुजूर गाज़ी मिल्लत, जश्न ईद मिलादुन नबी। क्या रंग है हजरत, क्या बात है,
बोल दो, बोल दो, बोल दो, बोल दो, बोल दो। तवज्जो चाहूं, लड़ रहे थे हजरत लोग, वो नूर हैं कि नहीं, वो हुजूर हैं कि नहीं, वो हाजिर हैं कि नहीं, वो शाहिद हैं कि नहीं, वो शफी हैं कि नहीं, वो मोहसिन हैं कि नहीं, वो अमीम हैं कि नहीं, वो करीम हैं कि नहीं, वो निजात कराएंगे कि नहीं, वो शफात कराएंगे कि नहीं।
जवाब नहीं है।
लड़ रहे थे, लड़ रहे थे। तो जब कई हजरत लड़ते हों तो फैसले के लिए आला हजरत, और जब आला हजरत आ गए तो पुकार पड़े, उठा दो पर्दा, उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा कि नूर बारी हिजाब में है। तवज्जो चाहूं अहले इल्म की, अहले स्टेज की नहीं, अहले इल्म की। मुझे मालूम है, मुझे मालूम है कि अच्छे जुब्बे में, अच्छे जुब्बे में मुझ जैसा कम पढ़ा भी कभी कभी ढूक जाता है। तवज्जो चाहूं, क्या कहा मेरे आला हज़रत? उठा दो पर्दा। अरे जोर से बोल दो, क्या कहा?
उठा दो पर्दा,
उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा। हाय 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 हाय,
सुभान अल्लाह,
अरे मैं यार आला हजरत यूं ही नहीं होता रे,
क्या बात है,
जो अपनी हर सांस मुस्तफा के कदमों में डाल दे वही बरेली का इमाम अहमद रजा हुआ करता है।
क्या इनकलाब बरपा हो गया, माशाअल्लाह।
बस लास्ट पॉइंट,
जवाब नहीं है गाज़ी मिल्लत का। वाह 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 वाह।
लिबास बदल जाने से हकीकत नहीं बदलती तो हकीकत तो मुस्तफ़ा की ज़ात नूर बशरियत का लिबास डाल दिया। अब इसकी गवाही मुल्ला से नहीं, कलामुल्ला खुद दे रहा कि जो अब्दुल्ला के घर आया है वो बेटा अब्दुल्ला का बाद में है, रब का नूर पहले है।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा कि नूरे बारी हिजाब में है। क्या कहा? जाते बारी नहीं कहा। तवज्जो चाहो, इसलिए कि जो, जो जात हो जाए वो खुदा कहाँ, जो जात हो जाए वो खुदा कहाँ। सिफत है, अमा जात तो आदमी के अंदर है। उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा कि नूर बारी हिजाब में है। और जब रब का नूर बारह रबीउन नूर को जाहिर हुआ तो लास्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट, काबा नहीं मांगा, काबा नहीं मांगा, हज नहीं मांगा, रोज़ा नहीं मांगा, हज नहीं मांगा, काबा नहीं मांगा, सर सजदे में रखा, उम्मत मांग रहा है। बोल यार, बोल यार, बोल। अब सवाल यह उठता, या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम, आमद आपकी हो और कैसर और कसरा के कंगूरे टूट जाएं, सनम कदों के बुत ढलमलाने लगे।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
बोल दो जोर से, सनम कदों के बुत ढनमनाने लगे, कैसरो कसरा के कंगूरे झुक जाएं, यतीम मुस्कुराने लगे, और वो मुस्तफ़ा आवे तो काबा ना मांगे, काबा ना मांगे, सजदे में सर रखकर अपने रब से उम्मत मांग रहे हैं। या रसूल अल्लाह, उम्मत ने तो अभी देखा भी नहीं आपको, उम्मत तो पहचानती भी नहीं आपको, फिर उम्मत क्यों मांग रहे हैं?
सुभान अल्लाह।
जवाब मिलेगा मेरे आका करीम की दहलीज से, उम्मत हमें देखे न देखे, नबी अपनी उम्मत को देख रहा है। तब बरेली के इमाम पुकार पड़े, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बाड़ा, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। अस्सलाम वालेकुम।